चीन और ताइवान में इन दिनों तनाव काफी बढ़ गया है और चीन कई बार ताइवान को युद्ध की धमकी भी दे चुका है दोनों देशों में जारी इस तनातनी के बीच ताइवान की सरकार ने चीन की दुखती रख पर हाथ रख दिया है दरसल ताइवान सरकार ने निर्वासित तिबती धर्मगुरू और बोदों के वैश्विक धर्मगुरू दलाई लामा को लेकर कहा है कि अगर वे ताइवान आना चाहते हैं तो वे उनका स्वागत करेंगे ताइवान सरकार के इस बयान से चीन के लिए मुश्किल का सबब माना जा रहा है ताइवान के विदेश मंत्राले ने कहा कि दलाई लामा के किसी भी यात्रा के अनुरोध पर तैय नीमों के तहत फैसला लिया जाएगा विदेश मंत्राले के प्रवक्ता जो आने ओयू ने कहा कि बहुत शिक्षाओं के प्रचार के लिए हमारा देश फिर से तिब्बती धर्मगुरू दलाई लामा का स्वागत करने के लिए तैयार है बतादे कि 2009 में अन्तिमबार दलाई लामा ने तैयवान की यात्रा की थी बतादे कि बीते 6 जुलाई को अपने जनम दिन के मौके पर दलाई लामा ने तैयवान में विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरी अपने समर्थकों से बात की थी चीन को दलाई लामा पर सक्त आपत्ती है और इनके ताइवान दोरे का विरोध कर सकता है चीन ताइवान को अपने भुभाग का हिस्सा मानता है जबकि ताइवान खुद को एक लोकतांत्रिक और स्वतंत्र देश घुशित कर चुका है